जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। अभी कुछ दिनों से मंदिरों को लेकर, गुरुद्वारों को लेकर, मतलब कि जो धार्मिक जगह हैं उनको लेकर काफ़ी बातें चल रही हैं कि जब भी आप किसी धार्मिक जगह पर जाएं तो आपके कपड़े कैसे होने चाहिए, आपको किस वेशभूषा में जाना चाहिए, या आपकी मानसिक स्थिति, कई लोग के नशे में पहुंच जाते हैं, तो आपको किस तरीके से एक मंदिर प्रांगण में जाना चाहिए, किसी भी धार्मिक स्थल पर जाना चाहिए, उसको लेकर हमारे देश में भी चर्चा काफ़ी चल रही है। ऐसे में भी कुछ दिनों पहले कहीं के गुरुद्वारे का भी एक वीडियो निकल कर सामने आया था, जिसमें एक शख्स था जो गुटखा लेकर अंदर जा रहा था, फिर उसको वहां पर चांटे वगैरह मारे गए थे। अब एक ऐसा ही कुछ तस्वीर निकल कर सामने आई है जिसमें कि एक लड़की कुछ ऐसे कपड़े पहने हुई है जो कि पिकनिक स्पॉट के या पब वगैरह में जाने के कपड़े ज़्यादा लग रहे हैं और मंदिर में पहन के जाने वाले कपड़े वो लग नहीं रहे हैं। अब देखिए भैया, it's her choice, कहने वाले लोग यहाँ पर हैं ही और मौजूद भी हैं, तो उसके बावजूद भी देखिए ये बात हमें समझनी पड़ेगी कि किसी भी एक धार्मिक स्थल पर जाने की एक मर्यादा होती है, एक तरीका होता है, एक सलीका होता है। अगर आप उनको फॉलो करें तो शायद ठीक रहता है, मतलब कि उस जगह की जो एक प्योरिटी है वो कहीं ना कहीं बनी रहती है। अब यहाँ पर वकालत करने की ज़रूरत नहीं है कि वहाँ पर तो लोग गंदी मानसिकता के बैठे रहते हैं। देखिए एक तरीका आप अपने अंदर भी तो समझिए ना, अगर दूसरे को, अगर दूसरे घर में आग लगी, इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने घर में भी आग लगा लेंगे, सिंपल सी बात है। अब इस पूरे के पूरे वाक्य के ऊपर कंगना का भी रिएक्शन निकल कर सामने आया है। दरअसल हुआ कुछ यूं है कि बॉलीवुड अभिनेत्री kangana ranaut ने छोटे कपड़ों में मंदिर जाने पर नाराजगी जताई है। ऐसी लड़कियों को मूर्ख बताया है, पागल बताया है, इन्हें रोकने के लिए सख्त नियमों की पैरवी भी करी। दरअसल कंगना ने जो ये रिएक्शन दिया है वो सोशल मीडिया में वायरल एक पोस्ट को लेकर दिया है, जिसमें कि इस पोस्ट को रिट्वीट किया गया है। उसमें दो तस्वीरें लगी हैं। इसमें एक लड़की काफी छोटे कपड़े पहने हुई दिखाई दे रही है। तस्वीर हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा स्थित बाबा बैजनाथ शिव मंदिर की बताई जा रही है। पोस्ट में लिखा गया है कि ये सीन है हिमाचल के प्रसिद्ध शिव मंदिर बैजनाथ का। बैजनाथ मंदिर में ऐसे पहुंचे हैं जैसे किसी पब या नाइट क्लब में गए हों। ऐसे लोग मंदिर में घुसने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए ऐसे लोगों को। मैं इसका कड़ा विरोध करता हूं। मेरी सोच को अगर ये सब देखकर छोटा या घटिया कहा जाता है तो भी मुझे मंजूर है। पोस्ट के साथ लगी तस्वीरें कब की हैं ये स्पष्ट नहीं है, लेकिन इसी पोस्ट को रिट्वीट करते हुए kangana ranaut ने मंदिरों में जाने के लेकर सख्त नियमों की बात कही है। उन्होंने लिखा है कि ये वेस्टर्न कपड़े हैं जिन्हें गोरे लोगों ने बनाया और प्रमोट किया है। मैं एक बार वेटिकन में शॉर्ट्स और टी शर्ट में थी और मुझे परिसर में भी जाने की अनुमति नहीं मिली थी। मुझे होटल वापस आकर कपड़े बदलने पड़े थे। नाइट ड्रेस पहनने वाली ये जोकर कैजुअल कपड़ों में कुछ और नहीं बल्कि आलसी और बेवकूफ़ है। मुझे नहीं लगता कि कोई और मंशा होनी चाहिए। इन मूर्खों के लिए सख्त नियम ही सबसे ज्यादा जरूरी। दरअसल बाबा बैजनाथ मंदिर की बताई जा रही इन तस्वीरों वाला पोस्ट सोशल मीडिया पर जमकर शेयर किया जा रहा है। यूजर्स कहते हैं कि मंदिर जैसी जगहों पर मर्यादित कपड़े पहनकर ही आना चाहिए। कुछ लोग छोटे कपड़ों में मंदिर आने पर रोक की भी मांग कर रहे हैं। तो वहीं कुछ नेटिजन्स ने kangana ranaut के ट्वीट पर प्रतिक्रिया देते हुए इस चलन के लिए बॉलीवुड को ही जिम्मेवार बताया है।
हम भी चलते हैं सोशल मीडिया की तरफ और देखते हैं कि पब्लिक इस तस्वीर के ऊपर क्या कुछ रिएक्शन दे रही है, क्योंकि यहाँ पर कंगना को भी क्रिटिसाइज किया जा रहा है। हाँ जी, तो ये ट्वीट है जो कि कंगना ने किया था कि ये पूरा उन्होंने पूरी कहानी लिखी है और यहाँ पर ये तस्वीर लगी हुई है जिसमें कि लड़की छोटे कपड़ों में दिखाई पड़ रही है और इसी के ऊपर ही पूरे के पूरे रिएक्शंस निकल कर सामने आ रहे हैं। अब अगर हम यहाँ पर आगे देखें तो ये देखिए, अब मैं क्या ही कहूँ। अब देखिए, राकेश रंजन जी ने ये तस्वीर पोस्ट करी है और सुपरस्टार कंगना ने इसके ऊपर आग लगाई है। मतलब सीधा सीधा सा तात्पर्य यह है कि भैया आप खुद भी तो छोटे कपड़े पहनती, पर मुझे कंगना के इर्द गिर्द कहीं भी मंदिर दिखाई नहीं दे रहा है। तो यहाँ पर समझने वाली बात बस इतनी सी है। इन भाई साहब ने कहा you are wrong, this kind of dress is actually Indian and sari suits are foreign. अच्छा जी, ओहो, अब आप खुद ही समझ लीजिए भाई का मतलब क्या लेवल है। हाँ एग्री, मुझे 30-40 करोड़ का नुकसान हुआ हिंदुत्व के लिए बोलने की मैंने कीमत चुकाई है। नदीम राम अली लिखते हैं कि यहाँ तक तो मैं आपसे सहमत हूँ कि अगर आप मंदिर जा रहे हैं तो शरीर कपड़ों से पूरा ढका होना चाहिए, लेकिन सबसे अहम आ, मन भी शुद्ध होना चाहिए। मन में कोई भी छल कपट दम्भ अहंकार लालच ईर्ष्या द्वेष नहीं होना चाहिए। बाबू ऐसा है कि अगर ऐसा कह देंगे तो फिर तो शायद मंदिर कोई जा ही नहीं पाएगा। मंदिर भी लोग लालच में ही जाते हैं या कुछ मांगने के लिए ही जाते हैं, कुछ मिल गया होता है तो आभार जताने के लिए जाते हैं। शामुर रहमान लिखते हैं कि so even in Vatican they couldn't recognise you. I find it very strange that an actor of your calibre and fame was sent back. You should have told journos a PC uh, tragedy that a renowned actress of this century uh, gets such treatment. Must be embarrassing. Don't uh, they read papers? मतलब एक अलग ही तरह का पूरा का पूरा मतलब माजमा यहाँ पर खड़ा कर दिया है। ठीक है। It depends on whether you think that God created humans or humans created God. If all believe God created humans, then humans have been worshipping the God uh, since uh, beginning when there were not any clothes to wear, not even the le- not even the leaves of plants. Pawan Yadav ji आए हैं यहाँ पर अपना ज्ञान बखेरने के लिए। नवीन लिखते हैं कि अब आएंगे माई वे और हाईवे बोलने वाले, ऊपर ही थे। एग्री, अच्छा लिखा है, agree, well said. Madam, I was your big fan, uh, but why you promote that Munawar? I thought you are exceptional, but every Bollywoodians are same hypocrite. ये बात तो कहीं ना कहीं लगती है। इसके ऊपर विशु ने लिखा है कि first of all, why don't you ask the same question to Ekta Kapoor, who is the creative head of the show? अब एकता कपूर तो हिंदुत्व को लेकर इतनी बात करती नहीं, ना ही एकता कपूर ने शो को प्रेजेंट किया था, प्रोड्यूस जरूर किया था, पर प्रेजेंटर तो कंगना ही थी, आवाज़ तो उठा सकती थी, हिंदुत्व के लिए ये बात करती, एकता कपूर तो बात करती नहीं है। Ekta Kapoor who is the creative head, ठीक है, where were the entire Hindu लोग who didn't vote to Payal Rohatgi? Payal Rohatgi आजकल तो वो खुद ही काफ़ी ज़्यादा मतलब अच्छे से बात करने लगी हैं। बिरजी लिखते हैं कि I don't think so they went there to pray, as for them it must be just a tourist spot, clicking pictures and making reel. Thanks Karan Johar for bringing this culture, this is like Modi preaching about corruption. बात फिर वही होगी, कंगना को मैंने कभी धार्मिक स्थल पर इस प्रकार के कपड़ों में देखा नहीं है।
सिया ने लिखा है कि like they say dress for the occasion, if you are wearing sari stuff to the beach, to your bed and to a party, then you need a better dressing sense, applies to both men and women. Fine भी लगाना चाहिए ताकि बाकियों को भी अकल आए, but it's her life, her choice, isn't it? Just like that girl who wore that skirt in Darbar Sahib in Amritsar. Um, if God's created people, then why uh, should human body uh, offend them? Literally ये um, दरबार साहिब की जो घटना थी उससे भी आप रिलेट कर सकते हैं। Kangana, you guys promote this sort of dressing through your movies and when the public copies you, you seem to have problem. इस तरह की कुछ बातें चल रही हैं यहाँ पर। लेकिन हाँ, सोशल मीडिया पर इस समय लिटरली इस बात को एड्रेस किया जा रहा है कि भाई एक धार्मिक जगह के ऊपर आपको किस तरह के कपड़े पहनकर जाना चाहिए। क्या कहना है आप लोगों का इस बारे में, comment करके जरूर बताएं। मेरे सुनिए फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।